अजीत पवार गुट ने तानाजी सावंत को चेतावनी दी है कि अगर उन्हें उनकी बातें पसंद नहीं है तो सत्ता छोड़ देना बेहतर है। तानाजी सावंत ने अपने बयान में कहा कि वो एक सच्चे शिवसैनिक हैं और उनका जीवन कभी भी कांग्रेस या एनसीपी के साथ नहीं जुड़ा है। उन्होंने कहा, पढ़ाई के बाद से ही उन्होंने इन पार्टियों से कोई संबंध नहीं रखा, आज भी उनका उनके प्रति कोई झुकाव नहीं है। सावंत ने कहा कि ये उनके लिए असहनीय है और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि उन्हें इन पार्टियों से कोई मतलब भी नहीं है। Maharashtra से खबर आई है, अजीत पवार गुट, जो Maharashtra की राजनीति में एक महत्वपूर्ण घड़ा है, उसी गुट ने तानाजी सावंत को स्पष्ट शब्दों में कहा कि अगर वे पार्टी के निर्णयों और विचारधारा से सहमत नहीं है तो उनके लिए बेहतर होगा कि वे सत्ता से बाहर हो जाए। ये संदेश इस बात को दर्शाता भी है कि गुट के सदस्यों के लिए पार्टी की एकता और अनुशासन सर्वोपरि है। खैर, तानाजी सावंत Maharashtra के प्रमुख नेता हैं जो शिवसेना से जुड़े हुए हैं। उनका कांग्रेस और एनसीपी के साथ कोई पुराना संबंध नहीं रहा। उन्होंने हमेशा अपनी विचारधारा को स्पष्ट रखा है कि वे केवल शिवसेना के प्रति ही वफादार हैं। चलिए तो इस बात पर उन्होंने अपने हालिया बयान में स्पष्टीकरण कर दिया है। उन्होंने कहा कि उन्होंने कांग्रेस और एनसीपी के साथ कभी सहयोग किया ही नहीं है। तानाजी सावंत का ये बयान और अजीत पवार गुट की प्रतिक्रिया इस बात की ओर इशारा करती है कि Maharashtra में राजनीतिक तनाव और ध्रुवीकरण बढ़ रहा है। शिवसेना और एनसीपी के बीच सहयोग और गुटबाजी का मुद्दा समय-समय पर उठता रहता है। ये घटना भी इसी राजनीतिक संघर्ष का हिस्सा है। शिवसेना के अंदर मतभेद, गुटबाजी की खबरें भी आती रहती है। ये शिवसेना शिंदे गुट की बात हो रही है। तानाजी सावंत का बयान, अजीत पवार गुट की चेतावनी इस जटिल राजनीतिक समीकरण का एक और अध्याय है, जहां पार्टी की विचारधारा और वफादारी को लेकर लगातार बहस और चर्चा ही हो रही है। तानाजी सावंत का ये बयान उनकी शिवसेना के प्रति वफादारी, कांग्रेस एनसीपी के प्रति उदासीनता को तो दर्शाता ही है। वहीं अजीत पवार गुट की चेतावनी इस बात की ओर भी इशारा करती है कि पार्टी के अंदर अनुशासन, एकता को लेकर Maharashtra की राजनीतिक स्थिति में ये घटनाक्रम एक महत्वपूर्ण मोड़ हो सकता है। खैर, इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए जुड़े रहिए jansatta के साथ। शुक्रिया।